दोस्तों, क्या आपके भी मोबाइल फोन के अंदर आपका वाईफाई ऑन नहीं होता है? तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करेंगे? आपके मोबाइल फोन के अंदर आपका वाईफाई ऑन नहीं होता है या आपके मोबाइल फोन के अंदर आपका वाईफाई ऑफ नहीं होता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप फिक्स करेंगे, कैसे आप सॉल्व करेंगे, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि आखिरकार वाईफाई ऑन ना हो या आपका वाईफाई ऑफ ना हो तो इस प्रॉब्लम को कैसे हम फिक्स कर सकते हैं। हमारे साथ भी आज ही सुबह यही हुआ कि हमारा वाईफाई ऑन नहीं हो रहा था, तब हमें पता चला कि आखिरकार क्या प्रॉब्लम थी हमारे वाईफाई में और किस कारण हमारा वाईफाई ऑन नहीं हो रहा था और कैसे आपका वाईफाई ऑन होगा। तो यहाँ पे मैं आपको कम से कम दो या तीन सेटिंग बताऊंगा जिन्हें आप फॉलो कर लेते हैं, आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहला सेटिंग और सबसे पहला ट्रिक ये है कि आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर एरोप्लेन यहाँ पे आपको मोड इनेबल करना है और अपने मोबाइल फोन को यहाँ से आपको एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट का मतलब ये है कि आपको अपने मोबाइल फोन को स्विच ऑफ करना है और उसके बाद आपको ऑन कर लेना है। जैसे आप इतना काम कर लेंगे, आपको फिर चेकआउट करना है कि अब आपका यहाँ पे वाईफाई ऑन हो रहा है या आपका ऑफ हो रहा है या नहीं। अगर फिर भी नहीं होता है तो अब आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको सेटिंग ओपन करना है। तो यहाँ पे मिलेगा आपको सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको अबाउट सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग मिल जाती है आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के नीचे मिल जाता है आपको रीसेट सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग। तो वाईफाई जो है वो आपका एक नेटवर्क है, क्योंकि आप यहाँ पे अपने डाटा का आदान प्रदान करते हैं, यानी कि आपका लेन देन करते हैं। तो आपको यहाँ पे अपना नेटवर्क सेटिंग आपको एक बार रीसेट कर देना है। हो सकता है कि आपके नेटवर्क में कोई प्रॉब्लम आ गया हो, कोई इशू आ गया हो, जिसके कारण आपका वाईफाई ऑन नहीं होता है। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे मिल जाता है आपका वाईफाई हो गया, मोबाइल डाटा हो गया और ब्लूटूथ हो गया। तो यहाँ पे आपके वाईफाई का, मोबाइल डाटा का और ब्लूटूथ का सारा का सारा सेटिंग रीसेट हो जाएगा। हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के अंदर कोई सेटिंग एनेबल हो गया हो या डिसेबल हो गया हो, जिसके कारण आपका वाईफाई ऑन नहीं होता है। तो यहां से आपको करना है रीसेट सेटिंग पे क्लिक करना है और यहां से आपको अपना पैटर्न डाल देना है और यहां पे मिल जाएगा रीसेट सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है, आपका सारा सेटिंग रीसेट हो जाएगा। देखने को मिलेगा हमारा सेटिंग यहाँ पे रीसेट हो चुका है। और उसके बाद अब आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद यहीं पे आपको मिल जाता है सॉफ्टवेयर अपडेट एक सेटिंग। ये दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना है और यहाँ पे मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट। तो आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर देख लेना है कि जो आपका सॉफ्टवेयर है या आपका सिस्टम है वो पूरी तरीके से अप टू डेट है, यानी कि अपडेट है या नहीं। हो सकता है कि कभी-कभी मोबाइल फोन के अंदर सॉफ्टवेयर में अपडेट आ जाता है और इसके कारण आपका वाईफाई ऑन नहीं होता है। तो आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेकआउट कर लेना है कि कहीं कोई अपडेट तो नहीं आया है। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको अपने रिसेंट बार से सारा का सारा एप्लीकेशन, सारा का सारा यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन है उससे आपको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे अपना वाईफाई पे आपको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करेंगे, यहां से आपको एक बार चेकआउट कर लेना है कि अब यहां से आपका ऑन हो रहा है या नहीं। तो देख सकते हैं हमारा यहां पे पूरी तरीके से ऑन हो रहा है और यहां पे ऑफ हो रहा है। तो अब यहां पे आपको पता चल गया होगा कि इस प्रॉब्लम को कैसे हम फिक्स करेंगे। अगर आपके मोबाइल फोन के अंदर अब भी आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आप अपने मोबाइल फोन को एक बार फैक्ट्री डाटा रीसेट मार दीजिए, यानी कि आपको अपने मोबाइल फोन को फुल रीसेट मार देना है और उसके बाद सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वैसे आपका इतना काम करने के बाद सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा कि अगर आपका वाईफाई ऑन नहीं होता है तो इसे कैसे हम ऑन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।